नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। जिस तरीके से महाराष्ट्र के Mira Road में पथराव हुआ था और जो यात्रा निकाली जा रही थी सनातनियों के द्वारा, उन पर उपद्रवियों ने हमला किया था। इस पूरे मामले को लेकर के कार्रवाई जो है वो जबरदस्त तरीके से देखने को मिल रही है। बता दें कि अब तक इस मामले में तेरह लोगों को अरेस्ट किया गया है। इसी के साथ ही एक वीडियो भी काफी ज्यादा वायरल हुआ था और इस पोस्ट में अबू शेख नाम का जो युवक था वो लोगों को भड़काता हुआ नजर आया था, जिसके बाद इस वीडियो को वायरल करने वाले शख्स को पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी के साथ ही अगर बात हम महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम Devendra Fadnavis की करें तो उन्होंने साफ तौर से यह कह दिया है कि राज्य के कानून व्यवस्था को बिगाड़ने वाले तत्वों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। आपको बता दें, इसी के साथ ही Mira Road और आसपास के इलाकों में कड़े सुरक्षा के इंतजाम भी किए गए हैं। दरअसल Ayodhya में Ram Lalla के भव्य प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले महाराष्ट्र में मुंबई के पास Mira Road पर दो समुदाय के बीच कड़ी झड़प देखने को मिली थी। आरोप है कि झड़प के बाद कुछ अराजक तत्वों ने सनातन यात्रा पर पथराव कर दिया। इससे कई लोगों को चोट लगी, वो घायल हो गए। इस घटना से गुस्साए लोगों ने पलटवार किया और जमकर बवाल हुआ। सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने मामले को शांत करवाया। बता दें कि सोशल मीडिया पर कई वीडियो वायरल हो रहे हैं और इस सिलसिले में महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम Devendra Fadnavis के निर्देश पर अब तक तेरह लोगों को गिरफ्तार किया गया है और अन्य संदिग्धों की पहचान भी की जा रही है। इस दौरान एडिशनल सीपी श्रीकांत पाठक ने यह कहा है कि हम घटना की जांच कर रहे हैं, आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है और मैं सभी से शांति बनाए रखने की अपील करता हूं। इसी के साथ ही दूसरी ओर बात करें तो डीसीपी जयंत बजवाले ने यह कहा कि अबू शेख नाम के शख्स का एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें वो लोगों को भड़काते हुए नजर आया है। इस वीडियो को पोस्ट करने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है और एमवीवीवी पुलिस ने दो दिन की हिरासत भी मांगी है इसकी। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में इस वक्त महाराष्ट्र की पुलिस हो या फिर महाराष्ट्र की सरकार हो, लगातार एक्शन के मोड में नजर आ रही है और आरोपियों के खिलाफ, उपद्रवियों के खिलाफ यह कठोर कार्रवाई अपनाई जा रही है और इसमें अब तक तेरह लोगों की गिरफ्तारी की गई है। तो इसी के साथ ही कई लोगों की पहचान यहां पर की जा रही है, जिसमें से जो लोग संदिग्ध बताए जा रहे हैं उनकी बाकायदा पहचान की जा रही है ताकि आगे उन पर भी कड़ी कार्रवाई अपनाई जा सके। आपको बता दें कि इलाके में तनाव को देखते हुए मुंबई से सटे Mira Road इलाके में भारी सुरक्षा तैनात की गई है। स्थानीय पुलिस, मुंबई पुलिस, पालघर पुलिस, थाने ग्रामीण पुलिस और इसी के साथ ही रैपिड एक्शन फोर्स और महाराष्ट्र सुरक्षा बल और इसी के साथ ही एसआरपीएफ।
को इलाके में तैनात किया गया है। यानी कि यहां पर पूरी तरीके से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं ताकि एक बार फिर से इस तरीके की दोबारा घटना न घटित हो या फिर इस तरीके से जो अवांछित तत्व है वो माहौल में शांति जो बरकरार है उसे भंग ना कर सके। इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये कड़े सुरक्षा के इंतजाम पूरे इलाके में किए गए हैं। बता दें कि इस घटना को लेकर महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम Devendra Fadnavis ने पुलिस को कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। उन्होंने दो टूक ये कहा था कि राज्य में कानून व्यवस्था को बिगाड़ने की कोशिश करने वालों को कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। दरअसल डेप्यूटी सीएम Devendra Fadnavis ने अपने सोशल मीडिया पर कहा है कि मीरा भायंदर के नया नगर इलाके में हुई घटना की पूरी जानकारी ली गई है। मैं मीरा भायंदर पुलिस कमिश्नर के साथ लगातार संपर्क में हूं। पुलिस को आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। इस मामले में अब तक तेरह आरोपियों को हिरासत में लिया जा चुका है और सीसीटीवी फुटेज की जांच कर अन्य आरोपियों की पहचान करने की प्रक्रिया जारी है। महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था को बाधित करने की कोई भी कोशिश कर रहा है तो इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि पुलिस उपायुक्त जयंत बाजबले ने बताया है कि रविवार रात करीब 11 बजे दोनों समुदाय आमने सामने आए थे और हिंदू समुदाय के कुछ लोग Mira Road से सटे नया नगर इलाके में तीन चार गाड़ियों में नारे लगा रहे थे। कुछ ही देर बाद दूसरे समुदाय के लोगों ने बीच बहस शुरू कर दी। उसके बाद सूचना मिलने के तुरंत बाद मौके पर पुलिस पहुंची। कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया है। इसी के साथ ही अधिकारी ने कहा है कि स्थिति को नियंत्रण में कर लिया गया है और इलाके में फ्लैग मार्च किया गया है। नया नगर पुलिस ने पांच लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं जानकारी के मुताबिक मुंबई के नया नगर इलाके में स्थिति गंभीर है। यहां उपद्रवियों को कानून की धज्जियां उड़ाते देखा जा सकता है। बताया जा रहा है कि यहां लोगों को जबरन पकड़कर मारा गया। बीती रात महिलाओं पर भी हमला किया गया है, जिनमें कई महिलाएं घायल भी हो चुकी हैं। फिलहाल पुलिस प्रशासन उपद्रवियों की पहचान और उनकी धरपकड़ में लगी हुई है। ज्यादातर पर आरोप है कि लोगों ने श्री राम पर सनातन के झंडे लहराने वालों पर हमला किया। हालांकि इस घटना के एक दिन बाद एक बार फिर वाहन रैली निकाली गई, जिसमें लोगों का हुजूम नजर आया। फिलहाल पुलिस स्थिति को संभालने में लगी हुई है। बता दें कि नवी मुंबई के खारघर से पनवेल की ओर बाइक रैली निकाली गई। इस दौरान किए गए हमले में तीन लोगों के घायल होने की खबर भी सामने आई है। इसी के साथ ही कुछ गाड़ियों में भी तोड़फोड़ की गई है। पुलिस हमलावरों की पहचान में जुटी हुई है।
बता दें कि 22 जनवरी 2024 को Ayodhya श्री राम मंदिर में Ram Lalla का भव्य रूप से प्राण प्रतिष्ठा किया गया और इसी चीज को लेकर के पूरे देश भर में जश्न का माहौल है। तमाम जो लोग हैं, सनातनी लोग इस वक्त जश्न में डूबे हुए हैं, क्योंकि 500 वर्षों के संघर्ष के बाद उनके आराध्य Ram Lalla टेंट से निकल करके आज भव्य मंदिर में विराजमान हो चुके हैं और इसी बात की खुशी वो मना रहे थे। लेकिन ये बात दूसरे पक्ष के लोगों को रास नहीं आ रही है और लगातार वो या तो हमला कर रहे हैं या तो फिर ऐसी बातें कह रहे हैं जिससे कि इस हमले को और भी ज्यादा बढ़ाया जा सके। जिस तरीके से आ, उस शख्स की वीडियो वायरल हुई है जिसे कहा जा रहा है कि ये अबू शेख का वीडियो है जो कि विवादित बोल बोल रहा है, लोगों को भड़काने का काम कर रहा है। हालांकि ये वीडियो जमकर वायरल हुआ, लेकिन इसके बाद पुलिस ने इस वीडियो के खिलाफ कार्रवाई की है और इस वीडियो को जिस शख्स ने वायरल किया है उसकी भी गिरफ्तारी पुलिस के द्वारा कर ली गई है। यानी कि पूरी तरीके से बात अगर हम महाराष्ट्र पुलिस की करें तो उन्होंने इस स्थिति को संभालने की भरपूर कोशिश की है, फिर चाहे वो Mira Road का मामला हो या फिर पनवेल का मामला हो। लेकिन ये मामला सिर्फ महाराष्ट्र का ही नहीं है, बल्कि गुजरात में भी इसी तरीके से चीजें देखने को मिली, जहां पर दो पक्षों में इस तरीके से भयंकर पथराव देखने को मिले थे, आपस में लोग लड़ते भिड़ते नजर आए थे। लेकिन जहां पर लोग जश्न का माहौल मना रहा है और पूरा का पूरा ये जो मंदिर का विवाद है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हल हुआ है। लगातार इस चीज को लेकर के वर्षों से लड़ाई लड़ी गई थी सुप्रीम कोर्ट में और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला 2019 में सुनाया कि उस स्थान पर यह पाया गया है कि मंदिर था और अब वहीं पर मंदिर का निर्माण किया जाएगा, यानी कि उस जमीन को हिंदू पक्ष को दे दी गई और आज वहां पर भव्य मंदिर बनकर तैयार हो चुका है। प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा Ram Lalla का प्राण प्रतिष्ठा किया जाता है, उद्घाटन किया जाता है, लेकिन इन सब के बावजूद ये बातें जो है अभी तक कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें रास नहीं आ रही है, जिसकी वजह से लगातार इस तरीके की घटनाएं सामने देखने को मिल रही है। फिलहाल इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमारे Comment सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।